Welcome 7th class students, today we will do angle number 28, page number 88 तो angle number 28 में बोला गया है कि एक समानांतर सम्चत्रबुज बनाओ जिसकी भुजा A, B, रेखा के समान और आधार कोन A के समान दिया है तो इस angle में आपको पहले ये पता होना चाहिए कि समानांतर सम्चत्रबुज की से कहते हैं अगर आपने definitions learn की होँगी तो इसमें दिये गही है definition सम्चत्रबुज की तो सम्चत्रबुज वो होती है जिसकी आमने सामने की भुजाएं तो समान होती है ठीक है ये देखो आमने सामने की भुजाएं समान होँगी परंतो इसमें कोई भी angle जो है वो 90 degree का नहीं होगा A-B-Line लेनी है, जैसे कि आपको पता है कि हम A-B-Line लेते हैं अपनी मर्जी से, It is not mentioned the length of line, So, मैं यहाँ पे A-B-Line ले रही हूँ, 7 cm, आप चाहो तो अपनी मर्जी से भी ले सकते हो, ठीक है, 7 cm, यह मैंने A-B-Line ले ली है, अब इन्होंने एक angle बोला हुआ है, side में लेने के लिए A-angle, जो कि आपको पता है कि हम हमेशा जो A-angle side में जो लेते हैं, वो 60 degree का लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ के हम 60 degree का एक angle बनाते हैं, अपनी मर्जी से compass आपने खोलनी है, चाहे आप इसको बड़ा खोलो, चोटा खोलो, यह हमेशा 60 degree का angle ही बनाएगी, ठीक है, तो हमने यह देखो compass अपनी मर्जी से open की है, ठीक है, और यहाँ पर 60 degree का angle हमने बनाना है, आप चाहो तो किसी और degree का angle भी बना सकते हो, लेकि 60 degree का angle easy होता है, तो मैं हमेशा आपको यह बोलूँगी, कि side में जो भी angle बनता है, वो 60 degree का ही आपने बनाना है, ठीक है, तो यह question में अल्रड़ी पहले दिया हुआ है, कि आपने side में A angle लेना है, और एक भूजा बोली है लेने के लिए, ठीक है, A और B उसका नाम हम रखेंगे, तो देखो यह जब A और B, capital A और B line हमने 7 cm ली है, तो side में जो line लेनी है, वो हम लेने लेते हैं 5 cm, ठीक है, तो यह side में है, small A और B line, ठीक है, जो हमने ली है 5 cm, आप अपने मर्जी से भी ले सकते हो, ठीक है, तो आपने अब क्या करना है, कि A angle जो side में दिया हूँ है, A angle को आपने A point के उपर बनाना है, ठीक है, सेम उतनी ही compass आपने open करनी है, इतनी ही compass open करके, A point के उपर compass रखेंगे, और यहाँ पर 60 degree का angle, draw करेंगे, ठीक है, तो यह देखो, उतनी ही compass open है, इसके बराबर ही, तो यहाँ से यह cut लग गया, तो यह सेम यह वाले angle हम, A point के उपर बना लेंगे, अब हमने इसको मिला लेना है, डॉट्टर ही इसको मिला ना, ठीक है, तो अब आपने क्या करना है, कि A और B line, जो side में ली हुई है, इसके बराबर आपने compass open करनी है, A और B line के बराबर, और A point के उपर रखनी है compass, और ऐसे उपर की तरफ को एक cut लगाना है, ठीक है, तो यह आजाएगा आपका C point, ठीक है, अब इसको थोड़ा सो हम डार कर देते हैं, यहां से, क्यूंकि यह हमारी answer line आ रही है, ठीक है, तो यह आगे आपका C point, अब आपने क्या करना है, पहले आपने A, B line के बराबर compass open करके, A point से उपर की तरफ को काटा, तो यह आगे आपका C point, अब आपने A और B line, जो capital A और B line है, इसके बराबर आपने compass open करनी है, जो की 7 cm है, ठीक है, इतनी compass open करनी है आपने, और C point के उपर रखके, ऐसी आगे की तरफ को, एक आप लगाएंगी, ठीक है, ओके, A, B के बराबर compass open करके, C point के उपर रखके, आगे की तरफ को, एक आप लगा दी हैं आपने, अब आपने क्या करना है, कि जितनी आपकी A और C line है, उसके बराबर आपने compass open करनी है, A और C line के बराबर, यह देखो, और B point के उपर रखनी है, और ऐसी, इस सार्ग को cut कर देना है, ठीक है, तो यहाँ पर यह आजाएगा, हमारा point, D, अब आपने क्या करना है, B और D को जोइंट कर लेना है, यह भी हमारी answer line आ रही है, ठीक है, अब आपने C और D को जोइंट कर लेना है, ठीक है, तो ऐसे आपकी यह, समनांतर, सम चत्रभूद जो है, वो बनके, ready है, अब आप अगर इसको देखना चाहते हो, कि आपका angle बिल्कुल ठीक है, यह गलत है, तो आप यह देख सकते हो, कि आपकी A और B line के बराबर ही, C और D line है या नहीं है, अगर A, B के बराबर C, D line है, ठीक है, तो इसमीस आपका angle बिल्कुल ठीक है, और सेम A, C के बराबर ही, आपकी B और D line होनी चाहिए, ठीक है, तो ऐसे आपने यह angle बनाना है, neat and clean, ओकी, ओकी, सो सेवंफ प्लास स्टुडेंट्स, और नेक्स्ट कॉश्चिन इस, कॉश्चिन नमबर 29, सेम पेज नमबर 88, ठीक है, तो कॉश्चिन नमबर 29 में बोला गया है, कि एक वर्ग बनाना है, आपने, वर्ग मतल स्क्वेर, जिसकी भुजा, तथा कर्ण का योग, D, E, रेखा के समान दिया है, यह है आपकी D, E, लाइन ठीक है, तो इसके उपर आपने क्या करना है, एक स्क्वेर बनाना है, तो लेटे स्टार्ट, पहले आपने, A और D, sorry, D और E लाइन, जैसे कि कॉश्चिन में बोला गया है, सेम वैसे ही, आपने एक लाइन लेनी है, D और E, तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ, 10 सेंटिमिटर, आप अपने मर्जी से भी ले सकते हो, ठीक है, तो यह है, 10 सेंटिमिटर, small, D, and E लाइन, ठीक है, अब सेम इसके ही, बराबर आपने एक और लाइन लेनी है, 10 सेंटिमिटर ही, D और E लाइन, और यह लाइन आपने जो है, वो डॉटर लेनी है, जो कैपिटल D और E लाइन आप लोगे, तो यह आपने डॉटर लेनी है, तो यह भी कितने सेंटिमिटर ली है, 10 cm ठीक है यह आगे हमारी capital D and E line अब आपने क्या करना है कि point D और E दोनों ही points के उपर आपने 90 degree का angle बनाना है ठीक है तो अपने मर्जी से compass आपने open करनी है और 90 degree का angle draw करना है I hope कि आप सभी को जो है वो 90 degree का angle draw करने आता है इस फिर्स्ट कट 60 degree and this is the second cut 120 degree and after that we are bisecting 60 and 120 degree so this is angle of 90 degree ठीक है तो यह भी हमने डॉट्टर ही line लगानी है इसकी ठीक है और इस line का हम नाम रख देंगे H line अब सेम 90 degree का angle जो है वो हमने D point के उपर भी बनाना है उतनी ही compass यह देखो उसके ब्राबर ही compass open करनी है हमने और D point के उपर भी हम 90 degree का angle बना लेते हैं this is the first cut 60 degree second cut 120 degree and bisecting 60 and 120 degree okay so this is the angle of 90 degree again तो यह जाएगा आपका 90 degree का angle ठीक है D point के उपर अब आपने इसको नाम दे देना है इसको आप अपनी वर्जी से भी नाम दे सकते हो जैसे इसको दे दो जे नाम दे दो ठीक है अब आपने क्या करना है कि 45 degree का एंगल बनाना है यह देखो H और E और D ठीक है यह 90 degree का angle है J D और E यह भी 90 degree का एंगल है तो अब आपने दोनों ही points के उपर 45 degree का एंगल बनाना है और आपको बता है कि 45 degree का एंगल कैसे बनाते हैं उतनी ही compass open करके रखनी है ठीक है यह 90 degree वाले point के उपर compass रखो और ऐसे आक लगाओ सेम उतनी compass open करके यहां पर आपने compass रखके यह 0 degree है ठीक है आर्क लगानी है जहां पर दोनों आपस में इंट्रसेक्ट हो रही है इस इस दा एंगल ओफ 45 डिगरी यह लाइन आपने डॉटर बढ़ाने है आगे की तरफ को अब सेम 45 डिगरी का एंगल जो है वो आपने डी पॉइंट के उपर भी बनाना है रेडियस शुड़ भी सेम तो इस देंगल ओफ 45 डिगरी अगें तो यह लाइन भी हमने जो है वो डॉटर ही लगानी है अब आपने क्या करना है यह देखो दोनों पॉइंट के उपर जो है वो 45 डिगरी के एंगल बन गए ठीक है अब आपने डी पॉइंट के उपर 22 एंड हाफ डिगरी का एंगल बनाना है I think आप सभी को 22 and half degree का angle बनाने आता है तो इसके लिए आपने क्या करना है 0 degree और 45 degree का half करना है तो ये है ये वाला point है आपका 0 degree ठीक है ये वाला point है आपका 0 degree तो compass उतनी ही open करके इस arc को हम आगे की तरफ को बढ़ा लेंगे ठीक है और second आपने रखनी है compass 45 degree के उपर ठीक है और ऐसे ये आपने दूसरी arc लगानी है और यहाँ पे दो arcs जो है वो आपस में intersect हो रही है ठीक है तो इस इस इदे angle of 22 and half degree तो आपने इसको भी dotted ही मिलाना है और ऐसे आगे की तरफ को बढ़ा लेना है जो इस 45 degree के angle को जो की आपकी इस point के उपर बना है आप चाहो तो यहाँ पे लिख भी सकते हो 45 degree ठीक है और यहाँ पे आप लिख सकते हो 22 and यहाँ पे 22 and half degree ठीक है तो यह देखो यह 45 degree वादी line उपर की तरफ को जा रही है और यह है 22 and half degree की तरफ को जा रही है तो जहाँ पे यह दोनों lines आपस में cut हो रही है इस इस angle of इस इस C point ठीक है यह आगे आपका C point अब आपने क्या करना है C और D point का bisect करना है ठीक है आपको पता है bisect कैसे करते है आपको bisect करने का formula पता है तो D और C line का जब हम bisect करेंगे तो हमने compass open करनी है किसके बराबर half से थोड़ी से ज़्यादा compass हमने open करनी है यह देखो यहाँ जैसे इसका mid point half होगा तो हमने आप से थोड़ी से ज़्यादा compass open की है और ऐसे हम एक आक लगाएंगे ठीक है सेम उतनी ही compass open करके आपने D point के उपर रखनी है ठीक है और दूसरी आक लगानी है तो यहाँ पर हमारे पास two points आजाएंगे यह दुखो दो जगा पर intersect हो रही है ठीक है तो यह दो point आगे हमारे पास उनको हम जोइंट कर लेते हैं dotted ही जोइंट करना है इनको भी अभी दिखो bisect वाली line आपकी D और E line को यहाँ पर cut कर ही है ठीक है आप यहाँ से देख सकते हूँ आपकी bisect वाली line यह है आपकी bisect वाली line ठीक है आपके D और E point को यहाँ पर cut कर रही है this is your E point sorry A point यह आजाएगा आपका A point यह आपका यहाँ पॉइंट यह आपका A point अब आपने क्या करना है A और C को मिला लेना है this is your answer line A और C को आपने dark मिलाना है ठीक है और C और E को भी आपने dark मिला देना है ठीक है अब यह दिखो आपका यह half angle आगया है अब आपने यहाँ पे square बोला है question में कि square बनाना है आपने D और E line के उपर तो अब आपने क्या करना है E और C line के proper compass open करो ठीक है E point के उपर रखके नीचे की तरफ को आपने dark लगानी है ठीक है अब C मुतनी ही compass open करके आपने A point के उपर रखनी है और ऐसी दूसरी आप लगानी है जहां पर यह दोनों आप सापस में cut हो रही है so this is your B point यह आ जाएगा हमारा B point हम नाम देते हैं इसको B अब हम B और E point को भी बिला देते हैं तो ऐसे हमारा जो है वो X square वर्ग जो है वो बन जाएगा इन सभी line को आपने थोड़ा dark लगाना है ठीक है these are answer lines ठीक है तो ऐसे आपका यह एंगल जो है वो बन जाएगा आपने सभी line को थोड़ा सा डार्क कर देना है ठीक है और ऐसे ही आपने नीट and clean work करना है ठीक है आप देख सकते हो okay ऐसे आपने यह एंगल बनाना है तो यह है आपका एंगल नमबर 29 पेज नमबर 88 ओके थेंक्य स्टूडेंट्स